नमस्तार आप देख रहे हैं अर्वर्ट जूज मैं हूँ आपके साथ कुंकेज जैसा कि आप जानते हैं कि बिहार में विधान सभा चुनाओं है और चुनाओं का पहला चलंग हो चुका है और दूसरे चलंग की तैयारिया सभी प्रत्यासित है बहुत जोर्पों से कर रहे है और हमारे साथ गरियंदर मानिर जी है इनसे हम बाचित करेंगे और जानेंगे कि किन मुद्दों को लेकर इस बार ये चुनाओं मैदान में उख रहे हैं और जैसा कि आपको हम बताए देए कि लगतार ये जो है अपने फुलवारी बिहान सभा च्छेटर में लगतार ये द जानता को जबी कि मैं जानता इस बार बदलाव चाहती है सत्ता के परिडरतन चाहती है और जनता इस परिवर्तन के दौर में तीन नवंबर को अपनी खैस्या लेकर लेंगे और समझते हैं कि जो सघर सील लोगोंगे जो उनकी प्रात आंच्छा को फूरा करने के साथ रहेंगे उनको अपोड़ करेंगे इन मुद्दों को लेकर आप इस बड़ी समस्या की समझती की सबसे पहले अमन चैन और सांती की सदुहाबना की यहां हमेशा आप देखते रहें होंगे कि संपदाइक दंगे लगतार होती है इसमें पहला मुद्दा मेरा होगा कि आमन चैन और समझताइक दंगे नहीं हो इसको रोपने का पहला काम में करूँगा जां अरसक में परजाब परियाद करूँगा इस संपदाइक दंगे इस भुबारी और इस गुधान सबाके अंदर इसी भी तराका नहीं हो शांती के जो भी तरौश करना परे चाहे सरक्ट पर संखर्ष करना परे या विरहान सबाक के अंदर संखर्ष करना परे मैं जितने के बाद या इच्छा का सवाल को परमुक्ता के साथ मैं उफाता रहूंगा और तीसरा है किसान जो आज तक जो महरूम है इस सरकार से यहां सिचाई की ववस्था नहीं होती है जाहां उनकी कुल कुप्रेशन नहीं होता है उन सिचाई विवस्था को सब्रीद करना उनके जो उत्पादन है उनके उत्पादन मुल को लागत को उतिक मुल विलाना वे हमारे सब्सक्रा की मिक्ता में होती है और जो यहां के गरीब गुर्वे के हैं जो कहीं आवास नहीं है कहीं उनके रोजी-रोजी के लिए कोई रोज़गार नहीं है और पी आसके पुनवा प्रूजगारी में बेरोजगारी के लिए मैं अपनी अस्तर से जितने के बाद चाहूँगा कि कुलवारी में इस कम्पणियां वैठे जहां जहां इस पुलवारी के लोगों के रोजगार मिलें प्रूजगार के लिए बाल बच्चे के शोर कर पत्री के शोर कर बूड़े और बुड़ी मा को शोर कर बिल्ली हर्याना पंजाब हैद्राबाद आधी जगों पर रोजी रोटी के लिए खलायन नहीं करना परे मैं इसका ध्यान रहूँगा और बिरहान सबा में भी संगर्ज क करेंगा उनी मुद्व के लेकर हम पुर्वाली के मददाओं के पास जा रहे हैं और इनी सवालों पर हुआ हमें बोड़ करेंगे और संगर्ज सिल व्यक्ति को ही लोग जीताएंगे यही मुझे आज वर्ट चाइनल से उमीद है कि ये बातों को जनता के बीच में हम ले जा जाता है कि आप माही पृड़िवार के उतों के लिए आपके लिए आपका सबसे पहला कदम अगर आते हैं आप सबसे पहले कदम कहते हैं पूसहर जाती सबसे गरीव है अपसिछित हैं और यह आवास बिहीन भी है और सरकार के यांकरे बताते हैं कि अभी भी यहां सिलिंग लगा दी जाए तो बीस लाख ही एकर फाजिल जमीन यहां है जिन गरीवों को आवास नहीं है उन गरीवों को आवास के लिए भूमी दी जा सकती है और बंदो उपाध्या का रिपोर्ट कहते है कि यादि मंदारी से कोई भी सरकार अधि कोई बाट दे तो दो यकर फर गरीव को जिनके पास भूमी नहीं है उनको भूमी मिल सकी है, तो मैं यादी जीत गया, तो ये भूमी का सवाल सबसे प्रमुक्ता के साथ, तकि धान सभाग के अंदर रखूँगा, चाहँगा मुख मंत्री कोई हो, मैं इनके लिए संहर्च करता रहा हूए। तकि निटियस प्रावी के सुटासन की सरकार के सराव बंडी, नकली सराव बंडी है, नकली आदेश है, बलकि पहले तो सराव एक के खेके पर मिलता था, आज तो सराव घरगर पहुंचाये जा रहे हैं, घरगर नसा में चूर हो रही है, यह सरकार भी चाहती है, कि आम जनता अपना सा में चूर रहें और मैं अपना भरास्टाचार लूर्ट पाट सब्ता के बजट को जैसे किताई से लूट करते रहें और अमनचैंड से कुई जनता ये इन चीजिवों पर कोई जनता सवाल ना कर सके, जनता को हम नसे में चूर रखें, यह हैं उनकी उदेश होती है, यहीं उनकी मंसा है, लेकिन जनता जार चूती है, और इनकी जो 15 बरस की सासन है, उसके खिलाफ हमाम फुर्वारी के लोग खरे हो गए हैं, इनकी सासन और फुर्वारी की विधाय का ज़री उनको जानत ते है सराब कानून से नहीं रूप सकता, सराब जन्शेतना से रूप सकती है, सराब जन्शेतना के अभ्यान से रूप सकता है, यह कानून का चीज नहीं है उत्रापन्दी, इसलिए मैं जाग रूप करूँगा, जन्शेतना चलाओंगा, और सराम पत्री को रूप करूँआँग पर दोंगा और उन अपने माली परिवार जो मुशहर जाती की लोग है उनको सिच्छित करने के लिए तरक डिस्कूल की विवस्ता करूँगा और साथ इस्ता जो सराब बंदिशो सासन बाबु जो बात करते हैं सराब का कि सराब किहार में बन पूझता है उसके जो है लोगों सब्सक्राइब नहीं किया है जल से जल यूटूप पे जाके सब्सक्राइब कर लें पेस्टूप पे लाइक करें इस्टा अबिटर में इसे कॉलो करते हैं देखते हैं यार वाट जीवस्ता है